Ten warning sign of kidney damage. Kidney खराब होने पर शुरुआती लक्षण सब क्या क्या दिखता है उसी के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। चैनल को subscribe करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। पहला sign, changes in urination patterns, जैसे कि यूरिन आउटपुट इंक्रीज और डिक्रीज हो सकता है, foamy bubbly urine और ब्लड इन द यूरिन. एक एडल्ट जनरली पाँच से छः बार पेशाब करते हैं daily. Average 24 hour urine output 1200 से 1500 ml होता है। डेली अच्छी तरह से पानी पीने के बावजूद भी अगर पेशाब में कमी होता है, एकदम ज़्यादा बार बार पेशाब आता है, पेशाब में ब्लड आता है या foamy या बबल्स जैसा दिखता है तो किडनी का समस्या हो सकता है। पेशाब टेस्ट करने पर आपका उसमें प्रोटीन लीकेज होना या पेशाब में इन्फेक्शन दिखाना, ये सब भी Kidney Damage के संकेत हो सकते हैं। दो नंबर में swelling, swelling in legs, ankles, feet, face और hands due to fluid retention. Fluid जमा होने से हाथ पैरों में सूजन हो जाना, हाई लेवल ऑफ सोडियम होने के कारण भी ये होता है। ये सब भी एक संकेत है Acute kidney failure का। तीन नंबर में Fatigue, थकावट और कमजोरी जैसा फीलिंग होता है और कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाता है इंसान। चार नंबर में Shortness of breath, सांस फूलने लगता है। किडनी खराब होने के कारण छाती में पानी जम जाता है, जिसको हम लोग पल्मोनरी इडेमा बोलते हैं। आयरन की कमी होती है, मेटाबॉलिक एसिडोसिस होता है, ये सारे कॉज करते हैं Shortness of breath. पाँच नंबर में Nausea and vomiting. Nausea vomiting खास करके advance stage of kidney damage में होता है, मतलब क्रोनिक किडनी डिजीज़। कुछ भी खाने पर पचता नहीं है, बार बार उल्टी जैसा मन होता है, कभी कभी vomiting हो जाता है, हिकअप ज़्यादा आता है, ऐसे एडवांस स्टेज Kidney Damage में होता है। छः नंबर में High blood pressure. किडनी क्या करता है, जितना वेस्ट प्रोडक्ट है, एक्स्ट्रा फ्लूइड है, उसको बाहर करता है पेशाब के मार्फत। लेकिन जब Kidney Damage रहता है तो एक्स्ट्रा फ्लूइड क्या होता है, ब्लड वेसल्स में जमा हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है, प्रेशर बढ़ता है। सात नंबर में Metallic taste in the mouth और ammonia-like breath odor. आठ नंबर में Itchy स्किन, स्किन में खुजली जैसा होता है। किडनी खराब होने पर वेस्ट प्रोडक्ट और टॉक्सिन बाहर नहीं निकलता है, जिसके कारण ये इचिंग होता है। नौ नंबर में Muscle cramp and twitching, मतलब uncontrolled painful muscle spasm. Kidney खराब होने पर हमेशा इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस होता है, मतलब सोडियम, potassium, calcium का बैलेंस नहीं रहता है ब्लड में। potassium कम हो जाता है, calcium कम हो जाता है, जिसके कारण ये मसल में क्रैम्प्स और twitching होता है। दस नंबर में Puffy eyes, baggy eyes भी बोलते हैं इसको, मतलब swelling around the eyes, सूजन हो जाता है आंखों के नीचे, सुबह सुबह जगने के बाद ये दिखता है। बहुत सारा कारण होता है Puffy eyes का, जिसमें एक हाई साल्ट डाइट के कारण होता है, ज़्यादा नमक खाने से भी होता है। डाइट में ज़्यादा नमक लेने से वाटर retention होता है और swelling कराता है। ये लैक ऑफ स्लीप के कारण भी होता है, कंजेशन, इन्फ्लामेशन, एलर्जी के कारण ये आई पफनेस बढ़ता है। ये टॉप टेन साइन हो गया Kidney Damages का।